Hey guys, what's up? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है किरन तो actually मैं मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था ये चीज़ कि मैं अपना apartment shift कर रही हूं किसी दूसरी location पर finally shift हो चुकी हूं लेकिन कुछ भी setup नहीं हो पाया है तो आने वाले कुछ time तक इसी तरह से आपको वीडियो मिलेगी एक proper studio बनने में थोड़ा सा time लगेगा but anyways, आज के इस वीडियो के topic के बारे में बात की जाए यार तो आप सभी को पता है 5th of March को Realme 6 Series launch होने जा रही है मेरे पास काफी सारे ऐसे doubts आ रहे हैं लोग मुझे comments करके पूछ रहे है कि यार 1000 रुपे दे के Realme 6 Series को book कर लिया जाए क्या लेकिन actually में अगर आप लोग वाकई में interest रखते हो ना तो मेरे हिसाब से ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर में इस बार Realme 6 and Realme 6 Pro किस तरह के होने वाले किस price segment में ये smartphone launch होंगे क्योंकि पहले ही बता रही हूँ इस बार जो price segment है वो totally बदलने वाला है थोड़ा price आपको अलग देखने को मिलेंगी काफी कुछ वैसे निकल के भी आ रहा है लेकिन exactly में किस तरह के specs आपको देखने को मिलेंगे किस price range में मिलेंगे उन सब के बारे में आज के इस वीडियो में आपको सारी चीज़े एकदम detail में पता लगने वाली है तो बिना कोई time waste के शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को तो अब भी सबसे पहले अगर phone की display के बारे में यहाँ पर बात की जाए तो यार 90 Hz refresh rate का support होने वाला है इस series के अंदर यह तो already confirm हो ही चुका है लेकिन एक चीज मैं for sure बोलूँगी कि यह जो upgrade है ना यह Realme 6 के लिए बहुत बड़ा upgrade होने वाला है क्योंकि अभी तक अगर आप लोगों ने notice किया होगा तो Realme 6 के जितने भी producers आया है वहाँ पे 90 Hz सो छोड़ो हमें सिर्फ HD plus resolution वाली display देखने को मिलती थी इस बार full HD plus के साथ साथ 90 Hz refresh rate का support भी देखने को मिलेगा Realme 6 and Realme 6 Pro में जो की काफी अच्छा upgrade है जहां तक बात रही AMOLED की तो Realme 6 में तो मुझे AMOLED की chances थोड़ा सा कम लग रहे है लेकिन हो सकता है प्रो में हम लोगों को AMOLED पैनल देखने को मिल जाए आपको क्या लगते हैं इस बारे में मुझे comment section में जरूर से बताना लेकिन एक चीज है यहाँ पर अगर आप यह सोच हो ना कि इतने अच्छे specifications मिलने के बाद अगर Realme 6 का प्राइस शाय से 10,000 और प्रो वाले वेरियंट का प्राइस शाय से 14,000 होगा तो आप यहाँ पर बहुत गलत हो क्योंकि इस बार प्राइस काफी जादा अलग होने वाले है उसके बारे में हम थोड़ा सा बात में बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर camera's के बारे में बात की जाए तो दोनों ही phone में quad camera setup होंगे दोनों में ही primary camera 64 megapixel के होंगे बस वो बात अलग है कि Realme 6 जो है उसके अंदर most probably Samsung का sensor देखने को मिलेगा और pro वाले variant के अंदर Sony का sensor देखने को मिल सकता है बाकी 8 megapixel के wide angle lens होने वाले है ये confirmed already निकल के आ चुका है एक telephoto lens आपको देखने को मिलेगा जहाँ पर 20x zoom तक का support होने वाला है और एक macro lens दिया जाएगा तो ये भी काफी अच्छी बात है बाकी जहाँ तक बात रही phone के front cameras के बारे में है तो I guess आप मेंसे सभी लोगों को बता होगा कि realme 6 pro के अंदर dual punch hole selfie cameras देखने को मिलेंगे लेकिन पता है क्या एक interesting चीज बताना चाहूंगी कि Poco X2 की तरह secondary camera lens यहाँ पर depth sensor नहीं होने वाला है बलकि most probably wide angle का lens दिया जाएगा जो कि काफी जादा interesting होगा अभी दोनों ही phone में किस megapixels के camera हमें देखने को मिलेंगे इसके वारे में अभी थोड़ा comment करना मुश्किल है बठाँ आने वाले time पे तो पता लगी जाना है और मुझे बता है अभी आप लोग सबसे ज़्यादा curious होगे कि यार अब ये बता दो कि कौन से processors दोनों phone के अंदर रेखने को मिलेंगे तो जहां तक बात रही अभी कुछ time पहले एक geekbench का score आउट हुआ था जहां से काफी हद तक ये चीज confirm हो जाती है कि Realme 6 Pro के अंदर Snapdragon 720G chipset हमें देखने को मिल सकता है वही पर अगर बात की जाए Realme 6 के बारे में इसमें अब अच्छल में काफी सारी जगे से निकल के आ रहा है कि MediaTek का Helio G90T होगा काफी जगे से ये भी निकल के आ रहा है कि G90 होने वाला है बट honestly अगर मैं बोलू तो मेरे हिसाब से तो यार MediaTek का G90 प्रोसेसर हम लोगों को Realme 6 के अंदर देखने को मिलेगा आपको इस बार में क्या लगता है ये भी मुझो कमेंट्स में जरूर से बताना और अभी जो एक और सबसे बड़ा अपग्रेड इस बार की सीरीज में किया जा रहा है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा इनके बैटरी डिपार्टमेंट के अंदर I mean जो बैटरी का कैपेसिटी है वो तो most probably भी 4 या 4.5 मह के आसपास ही रहेगा लेकिन जो fast charger है box के अंदर वो आपको देखने को मिलने वाले है 30W का VOOC fast charger वो भी Realme 6 के box में भी और Realme 6 Pro के box में भी मेरे हिसाफ से ये एक one of the most important upgradation यहां पर किया जा रहा है इतना बड़ा charger वो भी Realme 6 के साथ भी तो इसके लिए तो वाकई में यार एक thumbs up देना तो बनता है Realme को भी और इस वीडियो को भी अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे तो तो अब बात करते हैं main मुद्दे पर I mean जिस पर सारी चीज़े depend करते हैं कि आपको ये smartphone purchase करना चाहिए या फिर नहीं क्योंकि यार इस बार का जो price है ये मैं काफी बार बोल चुकी हूँ कि काफी जादा different होने वाला है काफी अच्छे upgradation किये गए हैं तो most probably जो Realme 6 है वो आप लोगों को 12,000 की price में और Realme 6 Pro आप लोगों को most probably 16,000 की price में देखने को मिल सकता है मेरे according हाँ अगर Realme बहुत जादा aggressive होके launch करता है तो हो सकता है Realme 6 11 में और Pro वाला variant 15 में देखने को मिल जाए वाट हाँ इस बार price थोड़ा सा जादा आपको देखने को मिलेगा और अगर आप ये सोच हो ना कि यार मुझे तो 10,000 की price में ही phone purchase करना था देन मैं बोलूँगी आप थोड़ा सा wait कर लो Realme 6 आई भी बहुत ही जल लॉंच होगा और उसका price में बोलूँगी कि 10,000 के नीचे आपको देखने को मिलेगा तो हाँ आप उसका भी जरूर से wait कर सकते हो बाकी तो I hope आप लोगों को इस वीडियो से काफी कुछ पता लग गया होगा कि किस तरह की सीरीज होने वाली है इस बार की Realme की अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया ना यार तो इस वीडियो को like जरूर से करिएगा बाकी मैं आपको मिलते हूँ नेक्स रिडियो में